हेलो डीएवियंस, मेरा नाम है Manish, welcome to DAV Guru. आज हम लोग क्लास 8 का Social Science पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हमने Social Science का चैप्टर नंबर 1 और 8 को कंप्लीट कर लिया है, जिसके वीडियोस आपको PLAYLIST में मिल जाएंगे। आज हम लोग चैप्टर नंबर 2 को स्टार्ट करेंगे, जिसमें कि हमें नेचुरल Resources के बारे में डिटेल में पढ़ना है। इसमें हम लोग Land के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, Soil के बारे में और Water के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। चैप्टर काफ़ी ज़्यादा लंबा है, इसीलिए इसको हम लोग 2 से 3 पार्ट में कंप्लीट कर लेंगे। ये इस चैप्टर का पहला पार्ट है और अगर ये चैप्टर आपके स्कूल के सिलेबस में है तो आप कमेंट करके बताइएगा। इसके अगले पार्ट्स का वीडियो भी हम बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। इस चैनल पर आपको ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट्स का वीडियोज़ मिल जाएगा। उनको देखने के लिए सिंपली आपको यूट्यूब पर DAV GURU search करना है और इस चैनल पर आ जाना है। उसके बाद आपको PLAYLIST में जाना है, जहां पर अलग-अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोस मिल जाएंगे और यहां से आप अपने क्लास के वीडियोस को बिल्कुल फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। इन वीडियोस को हमेशा फ्री रखने के लिए हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और इस चैनल के बारे में अपने दोस्तों को बताइए। ये चैप्टर काफ़ी ब्रॉड है, बहुत सारे टॉपिक्स हमें इसमें कवर करने हैं, इसीलिए जल्दी से एक बार ब्रेन मैपिंग कर लेते हैं ताकि इसका एक ब्रीफ आइडिया हमारे दिमाग में फिट हो जाए। सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे, उसके बाद हम लोग Land Resources के बारे में डिटेल में पढ़ना शुरू करेंगे, जिसके अंदर में ही हमें Land यूज़ के बारे में भी पढ़ना है। उसके बाद हम लोग Soil Resources के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे, जिसके अंदर में हमें दो मेन टॉपिक्स पढ़ने हैं। पहला है फैक्टर्स अफेक्टिंग Soil फॉर्मेशन और दूसरा है Soil कंजर्वेशन। उसके बाद तीसरा टॉपिक आता है, तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है Water Resources। इसके अंदर में भी हमें दो टॉपिक पढ़ना है, पहला है पॉल्यूशन ऑफ Water और दूसरा है Water कंजर्वेशन मेथड्स। इसके बाद ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। क्लास 8 आपका बोर्ड्स है, इसीलिए पूरे चैप्टर को जितना भी टॉपिक इसमें है सबको अच्छे से समझिए ताकि एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जाए आप उसको आसानी से आंसर कर पाएँ। इस चैप्टर के मेन टॉपिक्स पे आने से पहले हम लोग थोड़ा सा बेसिक पढ़ लेते हैं अपने अर्थ के बारे में, जो कि ऑलरेडी हमने क्लास 6 और 7 में पढ़ रखा है। हमारा जो अर्थ है एक यूनिक प्लेनेट है। पूरे सोलर सिस्टम में हमारे अर्थ जैसा कोई दूसरा प्लेनेट नहीं है। हमारे अर्थ पर लाइफ पॉसिबल है क्योंकि हमारे अर्थ पर 4 स्फीयर्स हैं, जिसमें कि पहला है लिथोस्फीयर, दूसरा है एटमॉस्फेयर, तीसरा हाइड्रोस्फीयर और चौथा है बायोस्फीयर। इन चारों स्फीयर्स के बारे में क्लास 7 में आपने डिटेल में पढ़ा होगा चैप्टर नंबर 1 में। हमारे अर्थ पर जो Land वाला पोर्शन है उसको हम लोग लिथोस्फीयर बोलते हैं, एयर वाला जो पोर्शन है उसको हम लोग एटमॉस्फेयर बोलते हैं, Water वाले पोर्शन को हम लोग हाइड्रोस्फीयर बोलते हैं और जितने भी लिविंग थिंग्स है उसका जो पोर्शन है उसको हम लोग बायोस्फीयर बोलते हैं। हमारे अर्थ का जो सरफेस है उसको हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, एक पार्ट Land वाला होगा और एक पार्ट Water वाला होगा। अगर हम लोग Land वाले पोर्शन की बात करें तो 30% पूरे सरफेस एरिया का, पूरे अर्थ के सरफेस एरिया का 30% पार्ट जो है वो आपको Land मिलेगा हमारी धरती पर।
और बाकी का जो 70% पार्ट बचा ना, उस पर आपको वाटर मिलेगा। पूरा पानी से भरा हुआ है, 70% पार्ट पानी से भरा हुआ है हमारी धरती का, और 30% पार्ट जो है उतना ही हमारा ज़मीन है, उतने दूर में हम लोग रहते हैं। यहाँ पर इस वाले लाइन को अंडरलाइन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर चारों स्फीयर का नाम दिया गया है, आप इसको अंडरलाइन करके याद कर लीजिएगा। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर है, हमारी धरती पर 30% एरिया Land है और बाकी का जो 70% एरिया है वो वाटर है। यहाँ से हमारा पहला मेन टॉपिक स्टार्ट होता है जो कि है Land Resources. Land यानी कि ज़मीन। Land हमारे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट रिसोर्स है। जितने भी रिसोर्सेज हमारे पास है सबसे इम्पॉर्टेंट Land ही है। इसका पहला रीज़न ये है कि अगर आपके पास Land ही नहीं रहेगा तो आप एग्जिस्ट ही नहीं कर पाएंगे। आप इमेजिन कीजिए कि आपके पैर के नीचे से ज़मीन ही गायब हो जाए तो क्या कुछ एग्जिस्ट कर पाएगा। और इसका दूसरा रीज़न ये है कि बाकी के जितने भी रिसोर्सेज हमारे पास है वो सब हमें Land से ही मिलता है। यही चीज़ यहाँ पर फर्स्ट लाइन में बताया गया है। The most important natural resource upon which all human activity is based is land. हम लोग एग्री करते हैं इस बात से, बिल्कुल सही बात है। जितना भी ह्यूमन एक्टिविटी है ना वो Land पर ही बेस्ड है। अगर Land नहीं होगा तो कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी पॉसिबल नहीं है। इसीलिए हम लोग Land को सबसे इम्पॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा ज़रूरी रिसोर्स बोल सकते हैं। हम लोग ज़मीन पर बहुत सारे काम करते हैं, जैसे कि हम लोग फसल उगाते हैं, हम लोग घर बनाते हैं, रोड्स बनाते हैं, रेलवे ट्रैक्स बिछाते हैं, इंडस्ट्रीज़ हम लोग बनाते हैं, हम लोग अपने पशुओं को चारा खिलाते हैं और यहाँ तक कि हम लोग माइनिंग भी करते हैं, ज़मीन को खोद कर उसके अंदर के रिसोर्सेज को भी हम लोग निकालते हैं। इन शॉर्ट हम लोग बोल सकते हैं कि जितने भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं, चाहे वो फूड से रिलेटेड हो, भोजन से रिलेटेड हो, शेल्टर यानी कि घर से रिलेटेड हो और क्लोथिंग यानी कि कपड़े से रिलेटेड हो, सभी Land पर ही होते हैं। हर एक्टिविटी ज़मीन पर ही होता है। हमारा जो लिथोस्फीयर है यानी कि हमारा जो ज़मीन वाला पार्ट है उसमें बहुत सारे लूज सरफेस मटेरियल आपको देखने को मिलेंगे। ऐसा मटेरियल जो कि हमारे ज़मीन के सरफेस पर होता है और लूज होता है, और उस मटेरियल को हम लोग Soil बोलते हैं यानी कि मिट्टी बोलते हैं। हमारी जो मिट्टी है ना वो दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, दो चीज़ों से मिलकर बनी है। पहला है ऑर्गेनिक मैटर्स और दूसरा है इनऑर्गेनिक मैटर्स। अब बात ये आती है कि ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक मैटर हम लोग किसको बोलेंगे, उसके बारे में यहाँ से बताया गया है। ऑर्गेनिक कंपोनेंट जो होता है मिट्टी का, उसमें डेड और डीकम्पोज्ड पार्ट्स आते हैं, एनिमल्स के भी और प्लांट्स के भी। जब एनिमल्स या प्लांट्स मर जाते हैं तो उसका जो बॉडी होता है ना वो डीके होने लगता है, वो सड़ने लगता है, उसका डीकम्पोजिशन होने लगता है और उसके बाद वो मिट्टी में मिल जाते हैं, तो मिट्टी का वो भी तो एक पार्ट हो गया। और इसी को हम लोग ह्यूमस भी कहते हैं। जो डेड और decaying part of animals and plants होते हैं ना, उसी को ह्यूमस भी कहा जाता है। Soil के दूसरे कंपोनेंट यानी इनऑर्गेनिक कंपोनेंट में क्या आता है वो भी आप याद रखिएगा। इसमें रॉक पार्टिकल्स आते हैं यानी कि पत्थर के टुकड़े और मिनरल्स आते हैं जैसे कि लाइम हो गया, आयरन हो गया एटसेट्रा। जब ये सारे इनऑर्गेनिक कंपोनेंट और ऑर्गेनिक कंपोनेंट मिल जाते हैं उसके बाद ही मिट्टी का फॉर्मेशन होता है। Soil is formed as a result of the long continued weathering process of rocks. इसके बारे में भी हमने क्लास सेवन में पढ़ा था मिट्टी का जो फॉर्मेशन होता है ना, continued weathering process of rocks के कारण होता है। बड़े बड़े पत्थर जो होते हैं ना, धीरे धीरे टूट टूट कर छोटे छोटे पार्टिकल्स में बदलते हैं और इन्हीं पार्टिकल्स, यही पार्टिकल्स जब एक जगह जमा हो जाते हैं तो मिट्टी का फॉर्मेशन होता है। यही पार्टिकल्स मिट्टी बना देते हैं। इसके साथ साथ मिट्टी में वाटर और एयर भी पाए जा सकते हैं और ये मिट्टी के पार्टिकल्स के बीच में जो खाली जगह होता है ना, वहाँ पर रहते हैं। आगे हमें बताया गया है कि पूरे वर्ल्ड का 90% पॉपुलेशन जो है वो प्लेन एरिया में रहते हैं और यहाँ पर एलुवियल Soil पाया जाता है। और हर जगह का प्लेन एरिया नहीं, सिर्फ ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज़ में जो प्लेन एरिया जाते हैं वहीं पर 90% पॉपुलेशन आपको दिखेगा। इन एरियाज़ को हम लोग ग्लोब में भी देख सकते हैं। आपको पता है कि बीच में इक्वेटर होता है और इक्वेटर के दोनों तरफ यहाँ से लेकर यहाँ तक ये वाला जो एरिया है ना, इसी को हम लोग ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरिया बोलते हैं और इसी में आपका मैक्सिमम पॉपुलेशन पाया जाता है। अगर आप नॉर्थ पोल में जाएंगे या साउथ पोल के पास जाएंगे तो यहाँ पर पॉपुलेशन आपको नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर प्लेन्स तो होते हैं लेकिन यहाँ का टेम्परेचर बहुत कम होता है, लोग यहाँ पर नहीं रह सकते हैं। जिस एरिया में हमारा 90% पॉपुलेशन रहता है वहाँ पर इंटेंसिव क्रॉप कल्टीवेशन होता है, अधिक मात्रा में यहाँ पर खेती होती है और हाई यील्ड्स भी हमें देखने को मिलता है, मतलब फसल की पैदावार जो होती है ना वो भी बहुत अधिक होती है। All these area support dense population और इस एरिया में आपको डेंस पॉपुलेशन यानी कि घनी आबादी देखने को मिलेगी। अगर हम लोग स्पार्स पॉपुलेशन वाले एरियाज की बात करें, ऐसे एरिया जहाँ पर बहुत कम आबादी पाई जाती है, बहुत कम लोग पाए जाते हैं, तो ये वैसे एरिया होते हैं जहाँ का एल्टीट्यूड बहुत ऊंचा होता है। बहुत ऊंचाई पर अगर कोई एरिया है ना तो यहाँ पर बहुत कम लोग पाए जाएंगे। उसी तरह से जो डिजर्ट वाला एरिया होता है और इक्वेटर के आसपास का जो जंगल होता है, जहाँ पर आपको ढलान देखने को मिलेगा, अचानक से ज़मीन ऊंचा हो जाएगा, अचानक से ज़मीन नीचे हो जाएगा, वहाँ पर भी बहुत कम पॉपुलेशन आपको मिलेगा, वहाँ पर भी आपको स्पार्स पॉपुलेशन देखने को मिलेगा। उसके अलावा ऐसे एरिया भी जहाँ का टेम्परेचर या तो बहुत गर्म होता है या तो बहुत ठंडा होता है, जहाँ की मिट्टी पतली होती है और इनफर्टाइल होती है, मतलब उपजाऊ नहीं होती है, ऐसे एरियाज़ में भी पॉपुलेशन आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। ऐसे एरियाज़ में आपको सिर्फ वही लोग दिखेंगे जो कि हंटिंग करते हैं, मतलब शिकार करते हैं, गैदरिंग करते हैं, मतलब जंगलों से खाना जमा करते हैं, फिशिंग करते हैं और शिफ्टिंग एग्रीकल्चर करते हैं। शिफ्टिंग एग्रीकल्चर खेती का ही एक तरीका है जिसमें कि एक पर्टिकुलर खेत में, एक पर्टिकुलर Land में एक बार खेती किया जाता है और उसके बाद उस ज़मीन को छोड़ दिया जाता है, क्योंकि एक बार से ज़्यादा उस पर खेती हो ही नहीं सकता है। अगर उस पर दोबारा खेती करने का कोशिश किया भी जाएगा तो फसल ही नहीं उगेगा। यहाँ पर आप इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा। अगर आपसे पूछा जाता है कि Land Resources का हम लोग किस किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो ये सारे एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर है, अगर आपसे पूछा जाए कि Soil का जो ऑर्गेनिक कंपोनेंट होता है उसके बारे में लिखिए, तो आप ये लाइन लिख सकते हैं। और अगर आपसे Soil के इनऑर्गेनिक कंपोनेंट के बारे में लिखने के लिए बोला जाए तो आप इस वाले लाइन को लिख सकते हैं। उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि डेंस पॉपुलेशन किस एरिया में पाया जाता है, घनी आबादी कहाँ पर पाई जाती है, तो आप इस वाले लाइन को लिख सकते हैं। और कम आबादी किस एरिया में पाई जाती है तो उसके बारे में आप इस वाले लाइन को लिखकर एक्सप्लेन कर सकते हैं यहाँ तक।
Land resources के अंदर ही एक सब टॉपिक है जो कि है Land use. ज़मीन का हम लोग किस किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में यहाँ पर हम लोग को डिटेल में पढ़ना है। सबसे पहले यहाँ पर तो हमें समझना है कि Land use pattern क्या होता है, इसको ध्यान से समझिए। Land is used for various purposes. ज़मीन का हम लोग अलग अलग कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स, फसल उगाते हैं ज़मीन पर, बिल्डिंग ऑफ हाउसेस, घर बनाते हैं, construction of roads and railways, हम लोग सड़क बनाते हैं, रेलवे लाइन बिछाते हैं, ग्रेजिंग ऑफ एनिमल्स, अपने पशुओं को चराते हैं, पशुओं को चारा देते हैं, ज़मीन से ही हमें मिलता है। ये सब काम हम लोग ज़मीन पर करते हैं। This is commonly known as land use pattern, और इसी को Land use pattern कहा जाता है। Land use pattern के बारे में पढ़ना हमारे लिए इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर एक कंट्री को डेवलप करना है तो उसको पता होना चाहिए कि उसके देश में जितना ज़मीन है, कितने ज़मीन पर लोग घर बनाकर रहते हैं, कितना ज़मीन है जिस पर लोग खेती करते हैं, कितना ज़मीन है जिस पर फैक्ट्री बना हुआ है और कितना ज़मीन है जिस पर कोई काम नहीं होता है, फालतू पड़ा है। अगर एक कंट्री को ये सब पता है, अगर एक कंट्री को अपने Land use pattern के बारे में अच्छे से पता है, तो वो कंट्री अच्छे से प्लानिंग कर सकती है अपने कंट्री को और तेज़ी से डेवलप करने के लिए। The percentage of land used for various purposes varies from one region to another. मतलब कितने परसेंट ज़मीन का यूज़ किस काम के लिए हो रहा है ये रीजन पर डिपेंड करता है, मतलब एरिया पर डिपेंड करता है। जैसे अगर हम लोग पंजाब की बात करें तो वहाँ पर अधिकतर ज़मीन का यूज़ एग्रीकल्चर के लिए होता है, खेती के लिए होता है। लेकिन अगर हम लोग तमिलनाडु की बात करें तो वहाँ पर अधिकतर ज़मीन का यूज़ इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए होता है, वहाँ पर आपको बहुत सारे फैक्ट्रीज देखने को मिलेंगे। यूटिलाइजेशन ऑफ Land क्या होगा, एक ज़मीन को हम लोग किस काम के लिए इस्तेमाल करेंगे, खेती के लिए करेंगे कि उस पर फैक्ट्री बना देंगे, कि उसको ऐसे ही छोड़ देंगे, उस पर बिल्डिंग्स बना के रहने लगेंगे, ये किस पर डिपेंड करता है, कैसे हम लोग डिटरमाइन करते हैं उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। ये दो फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, पहला है फिजिकल फैक्टर और दूसरा है ह्यूमन फैक्टर। फिजिकल फैक्टर्स में ज़मीन का रिलीफ फीचर आता है, मतलब ज़मीन समतल है कि पठार है कि पहाड़ी ज़मीन है। उसके साथ साथ ज़मीन का मिट्टी आता है, Soil, उसका मिट्टी कैसा है उससे भी हम लोग डिसाइड करते हैं। क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा है वहाँ का, ये भी हम लोग देखते हैं। मिनरल रिसोर्सेज कौन कौन सा प्रेजेंट है आसपास में, ये सब कुछ हम लोग देखकर डिसाइड करते हैं कि उस ज़मीन पर आखिर करना क्या है। उसी तरह से ये ह्यूमन फैक्टर्स पर भी डिपेंड करता है, जैसे कि डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन क्या है, जिस ज़मीन को हम लोग यूज़ करने वाले हैं उसके आसपास कितने लोग रहते हैं, उसके साथ साथ वहाँ पर टेक्नोलॉजी अवेलेबल है या नहीं, और उसके साथ साथ वहाँ का सोशल रिक्वायरमेंट क्या है, लोगों की ज़रूरत क्या है। The study of land use pattern is important for the economic planning of a nation. Land use pattern को स्टडी करना, Land use pattern को अच्छे से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है इकोनॉमिक प्लानिंग के लिए। अगर एक कंट्री को अपना इकोनॉमिक कंडीशन अच्छा करना है, अपने कंट्री को डेवलप करना है, तो उस कंट्री को अपना Land use pattern समझना पड़ेगा। It helps in assessing shortcomings in the land utilization. Land use pattern को स्टडी करके ज़मीन के यूटिलाइजेशन में, ज़मीन के इस्तेमाल में अगर कहीं पर कोई भी कमी आ रही है, अगर उसको बेहतर तरीके से इस्तेमाल कहीं पर नहीं किया जा रहा है, तो उसको सुधारा जा सकता है, उसको असेस किया जा सकता है। एक कंट्री खुद में डिसाइड कर सकती है कि वो अपने Land का इस्तेमाल किस तरीके से करना चाहती है, और ये दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहला है डेवलपमेंट गोल और दूसरा है अवेलेबिलिटी ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज। कितना नेचुरल रिसोर्स है उनके पास, इस पर डिपेंड करता है, और उनका गोल क्या है, वो अपने कंट्री को कितना डेवलप करना चाहते हैं, इस पर भी डिपेंड करता है। एक साइंटिफिक नॉर्म के हिसाब से, साइंस के हिसाब से 33% पूरे वर्ल्ड का जो एरिया है ना, उस पर फॉरेस्ट होना चाहिए, उस पर जंगल होना चाहिए, ताकि इकोलॉजिकल बैलेंस मेंटेन रहे। लेकिन हमारे धरती पर अभी 33% फॉरेस्ट कवर नहीं है, सिर्फ 31.6% एरिया जो हमारे वर्ल्ड का है उस पर ही अभी फॉरेस्ट अवेलेबल है। आउट ऑफ दिस जितना फॉरेस्ट हमारे पास अवेलेबल है उसका 93% फॉरेस्ट जो है ना वो नेचुरली अकरिंग है, मतलब प्रकृति में अपने आप उगा है वो फॉरेस्ट, और बाकी का जो 7% है वो मैन मेड है, उसको इंसान लगाया है। पूरे दुनिया में फॉरेस्ट समान रूप से नहीं फैला हुआ है, ये अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है। कहीं पर बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट आपको दिखेगा किसी किसी कंट्री में, और किसी किसी कंट्री में बहुत कम फॉरेस्ट कवर आपको दिखेगा। इसीलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम लोग एक इनिशिएटिव लें, हम लोग एक शुरुआत करें फॉरेस्ट को कंजर्व करके रखने का, जंगलों को बचा कर रखने का। और ऐसा हम लोग दो तरीकों से कर सकते हैं, डिफॉरेस्टेशन को रोककर और एफॉरेस्टेशन को बढ़ावा देकर। डिफॉरेस्टेशन का मतलब आपको पता होगा, जब अधिक मात्रा में पेड़ों की कटाई होती है तो उसको डिफॉरेस्टेशन कहते हैं। और एफॉरेस्टेशन का मतलब भी आपको पता होगा, जब अधिक मात्रा में पेड़ लगाए जाते हैं उसको एफॉरेस्टेशन कहते हैं। इस वाले डू यू नो में दो इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है, जिसमें कि पहले पॉइंट में एक कंट्री के बारे में बताया गया है जिसका नाम है सूरीनाम। ये साउथ अमेरिका का एक कंट्री है और यहाँ पर आपको मैक्सिमम फॉरेस्ट कवर देखने को मिलेगा। इस कंट्री का जो टोटल एरिया है ना वो है 16.2 मिलियन हेक्टेयर और इसमें से 15.3 मिलियन हेक्टेयर में सिर्फ जंगल ही है, बाकी का जो 0.9 मिलियन हेक्टेयर बचा ना इसी में मात्र लोग रहते हैं। दूसरे पॉइंट में बताया गया है कि इंडिया में मैक्सिमम एरेबल Land है पूरे वर्ल्ड में। एरेबल Land हम लोग उस ज़मीन को बोलते हैं जिस पर खेती करके फसल उगाई जा सकती है। एक नंबर पे इंडिया आता है, सबसे अधिक खेती करने लायक ज़मीन इंडिया के पास है। दो नंबर पर यूएस आता है और तीन नंबर पे कोरोना वायरस आता है।
हमारे पास Land का जो अवेलेबिलिटी है वो लिमिटेड है, एक लिमिटेड अमाउंट में हमारे पास ज़मीन अवेलेबल है, इसको हम लोग बढ़ा नहीं सकते हैं अनटिल एंड अनलेस हमारे पास कोई दूसरा प्लेनेट आ जाए, एक नया प्लेनेट हमें मिल जाए या हमारा ही प्लेनेट थोड़ा सा बड़ा हो जाए। इसी कारण से दुनिया भर के देशों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होते रहता है, हमेशा लड़ाई झगड़ा होते रहता है इसी नेचुरल रिसोर्स को लेकर, मतलब ज़मीन को लेकर। आप देखिए रशिया और यूक्रेन में झगड़ा हो रहा है, वो लोग भी ज़मीन को लेकर लड़ रहे हैं। इधर पाकिस्तान चाहता है कि कश्मीर ले लें, एकदम दाल भात का कौर समझ लिया है कि ऐसी झट से ले लेंगे। इस कारण से एक टफ कंपटीशन भी क्रिएट हो जाता है एग्रीकल्चर और बाकी सेक्टर्स के बीच में Land के यूज़ को लेकर कि कौन ज़्यादा Land इस्तेमाल करेगा। जो लोग खेती करते हैं, जो लोग किसान हैं, वो चाहते हैं कि उनको अधिक से अधिक ज़मीन मिले खेती करने के लिए, और जो लोग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो लोग फैक्ट्री चलाते हैं, वो चाहते हैं कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन मिले फैक्ट्री बैठाने के लिए। हमारा जो Land Resources को बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी फेस करने होते हैं, जैसे कि Soil इरोजन, डिग्रेडेशन और डिफॉरेस्टेशन, और इन सब के बारे में हमने क्लास सेवन में डिटेल में पढ़ा था। हमारे लिए ज़रूरी है कि हम लोग Land डिग्रेडेशन को कम करें ताकि हमारे पास जो Land रिसोर्स है उसका ऑप्टिमम यूज़ हम लोग कर पाएँ, उसका बेहतर यूज़ हम लोग कर पाएँ, और इससे हमारा भी फ़ायदा हो, हमारा जो प्रेजेंट जनरेशन है उसका भी फ़ायदा हो और हमारे फ्यूचर जनरेशन का भी फ़ायदा हो। Land मैनेजमेंट एक होलिस्टिक अप्रोच है, एक ऐसा चीज़ है Land मैनेजमेंट जो कि अकेले से नहीं होगा, सबको मिलकर एक साथ आना होगा, देश के लोगों को एक साथ आना होगा, देश की सरकार को भी एक साथ आना होगा, तभी बेहतर तरीके से Land मैनेजमेंट किया जा सकता है। इससे हम लोग एक प्रोडक्टिव और बैलेंस्ड इकोसिस्टम बना सकते हैं और जितने भी लोग हैं उनका जितना भी सोशियो इकोनॉमिक नीड्स है उसको फुलफिल कर सकते हैं। फाइनली हमने इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन और Land Resources को कंप्लीट कर लिया। अगले क्लास में हम लोग Soil Resources के बारे में पढ़ेंगे और इसके अगले क्लास में हम लोग Water Resources के बारे में पढ़कर इस पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको इसका सेकेंड पार्ट भी चाहिए तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। जाने से पहले वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और इस चैनल के बारे में अपने दोस्तों को बताइए। और इन सब के बदले में हम आपकी पढ़ाई को और भी ईजी और इंटरेस्टिंग बनाते रहेंगे। अब तक Social Science के जितने भी चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करवा दिया है उनके वीडियोस को देखने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।